शादी से पहले ही katrina kaif Aur VickyKaushal Ke Khilaf Darj Hui Complaint, आखिर क्यों, चलिए जानते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं bollywood spy. katrina kaif Aur VickyKaushal इन दिनों अपनी शादी को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं। जानकारी के मुताबिक दोनों 9 दिसंबर को एक दूसरे के साथ शादी के बंधन में बंध जाएंगे। शादी के कुछ दिनों पहले ही इस कपल पर राजस्थान के रहने वाले निवासी उन्होंने शिकायत दर्ज कराई है। दरअसल katrina kaif Aur VickyKaushal Ke Khilaf सोमवार को ये शिकायत दर्ज हुई है। आपको बता दें कि सेलिब्रिटी कपल 2 दिन बाद राजस्थान के सवाई माधोपुर में डेस्टिनेशन वेडिंग कर रहे हैं। शादी के लिए कपल ने सवाई माधोपुर के चौथे का बड़वारा स्थित एक होटल बुक किया है। यहाँ पर प्रसिद्ध चौथे माता का मंदिर भी मौजूद है, लेकिन कैटरीना और विकी की शादी के कारण यहाँ जाने वाला रास्ता बंद कर दिया गया है। ऐसे में मंदिर का रास्ता बंद होने की वजह से शिकायत दर्ज की गई है। आपको बता दें कि 6 दिसंबर से 12 दिसंबर तक इस जगह के रास्ते बंद कर दिए गए हैं। अब देखना यह है कि श्रद्धालुओं के लिए ये दरवाजे खोले जाते हैं या नहीं। क्या कहना है इस पर आपको, आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बॉलीवुड की लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।